जैहिन सातियों स्वागत है आपका Self Study Classes with Sumit Gen YouTube चैनल में दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही सुन्दर है और पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है जो आपकी परिक्षा में पत्र पत्रिकाएं जो पूछी जाती हैं पत्र पत्रिकाएं आप गलत करके आते हैं लेकिन इसके बाद कभी गलत नहीं होगा ठीक है जो प्रमोग पत्रिकाएं हैं जो आपकी पेपर में आती हैं चाहिए वो आपका Net Exam का हो PGT और TET, LTE, RPSC कोई भी एक्जाम का हो आपके लिए वीडियो बहुत ही और रामबान है ठी ठीक है इससे पहले बहुत सारे फपनी फफ़नी टृक बीडियो दीए हैं दोस्तो कि आप एक बार वीडियो देखके भूल जाना वीडियो को आप पेपर में बैठेंगे परिक्शा हाल में बैठेंगे आपको वो कॉस्टेन राजाएंगे ठीक है तो發 करते हैं दोश्तो आ अपताहक था ठीक है और इसके संपादक कौनते पंडे जुगल किसूर और ये 1826 में दोस्तो कलकत्ता से प्रकासित हुआ था ये चीज तो आपको किलियर हो गई ठीक है दोस्तो उदंत मारतंड उदंत क्या होता आपन बोलते ना यार कि किसूर लोग बहुत उदंड होते हैं क जो 1826 में आपका जो समाचार पत्र निकलेगा वो कौन सा निकलेगा अधन्त मारतंड और इसके संपादक कौन होंगे पंडे जुगल किसूर ठीक है क्यूंकि उदंड होते है किसूर जो 1820 वर्स की होते हैं ठीक है तो आपका जो एक नम्मर है वो आपको याद हो जाता है ठ इसके थे दोस्तो राजा राम मोहर राय और आपको पता है दोस्तो बंग से बनेगा बंग हम बोलते थे ना किया उसने बंग निकाल दी क्या निकाल दी बंग निकाल दी और आपको पता है दोस्तो कि बंग तो अद्वी राजा में भी निकाल देता है बंग तो राजा में भी निकाल देते हैं तो राजा राम मोहराय और 1839 में ये पत्री का निकली थी दोस्तों तो ठीक है आपको याद क्या रखना है 1826 में उदंत मारतंड 1839 में बंग दूत राजा राम मोहराय और बंग तो लोग राजा में भी निकाल देते हैं यानि की राजा राम मोहराय ठीक है त का प्रकास्षन हुगत 1845 में दोस्तों इसको कैसे याद रखोगे आपको पता है आप बनारस जाओगे बनारस जब भी आप जाओगे आप सिव जी के मंदर जरूर जाओगे गंगा के घाट के वहां पर आपको सिव जी का मंदर है वहां पर दर्सन करने जरूर जाएंगे तो सकबार के जो संपादक होंगे सिउजी के मंदर जाओगे तो सिउपिरसाद सितार हिंद इसके कौन होंगे संपादक होंगे ठीके क्योंकि जब बनारस का नाम आता है तो अदमी के माइंड में आ जाता है कि बहां सिउजी का मंदर है ठीके तो बैसे ही यहाँ पर बनारा सकवार का नाम आया और आपको याद आना चाहिए राजा से उपर साथ सितारे हिंद 1845 ठीके इनको सितारे हिंद की पद भी दी गई थी और इन्होंने बनारा सकवार निकाला था 1845 में ठीके नेक्स दोस्तो सुधाकर सुधाकर की जो संपादक हैं वो बाबू तारा मोहन मित्र हैं और दोस्तो ऐसा नहीं लग रहा आपको सुधार कर आप पड़ो सुधाकर या फिर सुधार कर तो दोस्तो मैं आपसे बोल रहा हूँ कि एक जो आकास में तार ही निकलती न तारा एक ता पचास वर्सों से खराब है उसे हमें क्या करना है सुधार कराना है कितने वर्सों से खराब है पचास वर्सों से तो 1850 इसका प्रिकास अनकाल होगा ठीक है सुधार कराना है दोस्तों क्या तारा तो बाबू तारा मोहन मित्र सुधार कर तो सुधार कर पत्र के क्या होंगे सुधार कराना है क्या वो सर वोले आप तारा तारा तो में सुधारा उसके वहा। सदा सुखलाल को नहीं साथ सुखलाल को नहीं lorsque गूंतिway याद क्यों साथ रहत कि सदा सुखलाल तो मैं आपम बता दूँए जिने में बुद्धी होती है वो सदा सुख रहते हैं उनको सदा सुख ही रहते हैं वो सुख के लाल हो जाते हैं तो जिनके पास बुद्धी है वो सुख ही रहते हैं सुख लाल रहते हैं सुख के लाल हो जाते हैं तो सदा सुख लाल आपका सही होगा और 1852 में दोस्तो आगरा से प्रकास चित हुआ था ये चीज भी आपको याद रखनी है आप मैं पूछूँँगा बुद्धी प्रकास जी हासर जिनमें बुद्धी रहती है वो सुखी रहती है मतलब सुखलाल ठीक है याद रख लेना सुखी रहती है तो सुखलाल ऐसे समाचार सुधा वर्ष वो ही आप जल्दी देखते हो तो समाचार कैसा होनी चाहिए शुन्धर होना चाहिए कैसा होनी चाहिए सुन्धर होना चाहिए और दोस्तों समाचार सुधा वर्षण कि जो संपादक होंगे वो कौन होंगे सुन्धर से स्याम सुन्धर सेंड अठारा सो चंगन में हिंदी क प्रथम देनेक समाचार पत्र था ठीके याद रखना है हिंदी का प्रथम देनेक समाचार पत्र और हिंदी का प्रथम सापताहिक समाचार पत्र था ओधन्तमारतंड ठीके पिरजा है तेसी कि जो संपादक थे वो कौनते दोस्तो राजा लक्षमन से हैं कौनते राजा लक्ष लक्षमन थे वो क्या थे प्रजा है तैसी अधिकांस राजा आपने देखा होगा प्रजा है तैसी ही होते हैं वैसे ही लक्षमन लक्षमन जी को राजा बना दिया जाता तो वो भी क्या होते प्रजा है तैसी होते ठीक है प्रजा है तैसी 1855 में आगरा है ना बचपन से लेके पचपन तक की जनता की क्या करेंगे वो प्रजा का हित करेंगे प्रजा हित ऐसी होंगे ठीके तो याद रख लेना मैं पूछूँगा प्रजा हित ऐसी जी हाँ सर राजा लक्षमन बहुत प्रजा हित ऐसी थे ठीके इस प्रकार से याद रखना ग्यान प्रदाइनी पत्रिका कि जो संपादक थे वो कौन थे? ग्यान प्रदाइने पत्रिका, दोस्तों एक चीज बताração, आप हमसे बोलते हो सर, नभीन नभीन ग्यान प्रदान किया क्या करो, नभीन नभीन ग्यान प्रदान किया करो, तो मैं भीन नभीन त substitution निकालके आपको देता हुग है ना, तो ज्यान प्रदाइनी पत्रिका यानि कि ज्यान प्रदान किया करो कैसा नवीन नवीन तो नवीन चंदर राय है ना 1866 और राहोर से प्रकास यह थी तो याद रख लेना कभी नहीं भूलोगे आप बोले ज्यान प्रदाइनी पत्रिका जी मैं ज्यान प्रदान करता हूँ बचन सुधा के संपदक को थे तो आपको सिर्फ इतना रखना है कि भारत के कभी के जो बचन होते हैं वो बिलकुछ सुधा के जैसे होते हैं अमरत के जैसे होते हैं भारत के कभीयों के बचन सुधा जैसे होते हैं तो भारत के बनेगा आपका भारत अंदू और कभी बचन से क कुंदेल खंडी भास सायद आपने सुनी होगी पुत्र को बोला जाता है मोडा क्या बोला जाता है यार तुमारा मोडा बहुत अच्छा है मोडा और मोडा को हर वेक्ति क्या करना अपने अपने मोडा को क्या देखता है सदा आनंद में देखना चाहता है कैसा सदा आनंद में देखना चाहते हैं सभी अपने-पने मोडा को, ठीक है, सदा आनंद, तो अलमोडा समाचार की संपादक होंगे, सदा आनंद, सलबास, ठीक है, 1871 में अलमोडा से निकली थी, ठीक है, नेक्स्ट दोस्तो हिंदी प्रदीप, हिंदी प्रदीप के बारे में मैंने आपको ट्रेक बताई थी कि हिंदी पिर्दीप को कैसे याद रखना है पिर्दीप के बाल भटा से भरत गए। से याद रखेंगे तो हिंदी प्रदीप के संपादक थे बालकर्ष्ट भट जी ठीक है भारतेंदू जो आपने देखा होगा दोस्तों भारतेंदू काल भारतेंदू काल के भारतेंदू मंडल के भारतेंदू मंडल के सबसे स्रेष्ट और सबसे क्या कहें बरिस्ट बरिस्ट कभी थे बालकर्ण बट जी ठीक है 1800 जो है चवालीस में इनका जन्म हुआ था ये चीज भी आद रखना है बालकर्ण बट जी का और हिंदी प्रदी पे नोंने निकला था 1877 में मित्र बिलास देखें दोस्तों मित्र बिलास और आपने देखी होगी दोस्तों करशने लीला के होते थे बहुत सारे मित्र कनया जी के अपने मित्रों को माखन चुरा चुरा के ले जाते थे हैं ना तो मित्र बिलास के रचनाकार कौन होंगे कनया लाल क्योंकि कनया जी के बहुत सारे मित्र थे और 1877 में कहां से निकला लाहोर से ठीक है मैं पूछूँगा मित्र बिला का बहुत प्रताफ है, पूजन पाठ करवाते हैं, हबन करवाते हैं, है ना, तो ब्राम्मन का क्या है, प्रताफ है, तो ब्राम्मन पत्र की संपादक कोन होगे, प्रताफ नारैन मेस्त्र 1883 कानपुर, ठीक है, कानपुर, और जब ब्राम्मन पूजन पूजन करवाते हैं, कान पकड़के बोलते बेटा ऐसा नहीं करना है है ना पूजन करवाते हैं भगवान की पूजन करो तो कान पकड़के तो कान पूर ठीक है आनंद कादंबनी की रचेता के संपादक कौन है दोस्तों आनंद कादंबनी तो इसके जो संपादक थे वो थे बद्री नारान चोदरी प बोड़े जरूर थे ना और आनंद कादंबनी और आपको पता है दोस्तों कि जो प्रेम घन है प्रेम घन आनंद आ जाता है क्या जब अगर प्रेम के घन चा जाएं प्रेम के बादल चा जाएं तो आनंद आ जाता है सभी को आनंद आ जाता ना तो आनंद कादंबनी के आपके संपादक होंगे बद्री नारण चोद्री प्रेमगान है ना 1881 में मिर्जापुर से तरकासित हुआ था नेक्ष्ट दोस्तो सुब चिंतक सुब चिंतक आपको पता है इसके संपादक सीता राम और 1883 से जबलपुर से निकला था सुब चिंतक है ना है ना जहां का मैं हूँ ज सुब चिंतक है सीता राम के ठीक है तो सुब चिंतक किसके हैं सीता राम के है 1883 में जबलपुर से निकला था दोस्तों मैंने आपको जहां जहां जो ट्रिक निकली वह बताने का प्रयास किया याद करवाने का प्रयास किया है ना अब आपकी बारी है आपको देना है विकल्प है हमारे सामने धोस्तो हमने याद किया था कि प्रदीप के बाल भाता से भरत गए कैसे प्रदीप के बाल भठा से भरत गए तो प्लेदी प्र०ीप संपादक कौन THे हैना मैं ज रखर बने कि संपादक कौन होंगे कों होंगे सीटा राम और बसक्तों जो उन्हों रखर जबाल रख लेना जबलपूर MP से अगला बताना थ है बुद्धी प्रकाश के इनकी संपादक को संपादक कौन बुद्धी रहती है वो सदा सुख मिलता है और वो सुख के लाल बन जाते हैं तो बुद्धी प्रकास के संपदक कौन थे सदा सुखलाल है ना याद रख लेना तो याद सदा सुखी लाल कर दो या सदा सुखलाल बुद्धी प्रकास ठीक है एक नम्मर आपका बिलकुत सही ह जाएगा जोस्तों दो सेकंड आपको दिये जाएंगे आनंद काधम बनी के संपादक कौन थे आपको भटाक से बताना है क्योंकि टरेकी मैंने ऐसी बताई आपको सिर्फ दो सेकंड की सब्द को देखो कौश्चन को देखो और उत्तर बताओ ठीक है तो आनंद काधम बनी के वद्री नाराण चोधरी प्रेमघन यानि कि आपको जो विकल्प नमबर यह है वो विल्कु सही हो जाएगा तीक है आपसे बन रहा है तो कमेंट में जरूर बताना और कौन सी ट्रेक आपको सबसे अच्छी लगी वो भी आपको कमेंट में लिखना है और आपको बताना है ओदंत मारतंड के संपादा कौन थे चार विकल्प हैं आपके सामने बद्री नाराण चोधरी प्रेमघन जुगल किसूर सीता राम या फिर स्याम सुंदर सैन आपको बताना है दोस्तो ओदंड कौन होते हैं किसूर लोग किसूर लोग क्यासे होते हैं ओदंड होते हैं तो ओदंत मारतंड के संपादक कौन होंगे जुगल किसूर जुगल किसूर यानि कि किसूर और 1826 में दोस्तो ये प्रकासित हुआ कलकत्ता से ठीक है जुगल किसूर इसके संपादक थे और इस सापताहिक समाचार पत्र था अंगला बताना ब्राम्मन की संपादक कौन थे चार बिकल्प है दो सेकंड भी आपको दिये जाएंगे जब तक मैं आपको बता रहा हूँ कि इस दुनिया में किसका प्रताप है किसका प्रताप है ब्राम्मन का प्रताप है, ब्राम्मन का प्रताप है, है ना, तो ब्राम्मन की संपादक कों थे, प्रताप नारयन मिस्तर, याद रखना, है ना, ये नम्मर आपका, बिल्कु सही होगा, कभी बचन सुधा के संपादक कों थे, दोस्तो, कभी बचन सुधा के संपादक, तो मैं थे कौन थे हैना वोले भारत के होते हैं तो भारत से बनेगा सर भारतेंदू हैना और भारतेंदू जी के नाम पर भारतेंदू युग का नाम डला हैना और दोस्तों यह स्रेस्ट थे भारतेंदू मंडल के अठारा सो पचास में जन्म हुआ था और अठारा सो पचासी में इन में आपको कई बार बताया है कि जो समाचार सुधाबर्शन है हिंदी का प्रतं देनिक समाचार पत्र रहे अठारा सूच चौगन में यह प्रिकास्षित हुआ था और दोस्तो आप आप कैसे समाचार सुनना पसंद करते हैं, पढ़ना पसंद करते हैं, जो सुन्दर हों, यानि कि समाचार कैसे होनी चाहिए, सुन्दर होनी चाहिए, तो समाचार सुधावर्षन की संपदक कौन होंगे, स्याम सुन्दर, सैन, यानि कि आपका विकल्प नंबर जो D है, वो वि था कौन सा समाचार सुधावर्षण यानि कि आपका जो वी नंबर है वी नंबर वो बिल्कु सही हो जाएगा समाचार सुधावर्षण हिंदी का पर्थम देनेक समाचार पत्र था वी नंबर आपका बिल्कु सही है हिंदी का पर्थम साप्ताहिक समाचार पत्र कौन था तो आपको बताना है दोस्तो और साप्ताहिक की बात आई है तो साप्ताहिक को था ओधंड मारतंड है ना ओधंड मारतंड क्यूंकि सप्ताहिक में किसोर लोग ओधंड मचाते हैं प्रदाइनी पत्रिका के संपादक कौन थे ग्यान प्रदाइनी है ना मैंने अभी बताय था कि आप बोलते हो सर नभीन नभीन ज्यान प्रदान किया करो नभीन नभीन ज्यान प्रदान किया करो और आप भी किया करो है ना नभीन नभीन ज्यान किसी को भी दे रहे हो नभीन नभीन ज्यान प्रदान किया करो तो ज्यान प्रदाइनी पत्रिका के जो संपादक थे वो कौन थे नभीन चंदर राय यानि कि जो आपका C नमबर है वो बिल्कु सही हो जाएगा C नमबर अंगला है दोस्तों बुद्धी प्रकास के संपादक कौन थे प्रताप नारणमेस्त्र सदा सुकलाल नभीन चंदर राय या फिर स्याम संदर सेन बुद्धी प्रकास के संपादक कौन थे चार विकल्फें दो सेकंड भी आपको पता है दिया जाता है और मैंने बताया था कि जिसके पास बुद्धी है वो सदा क्या रहेगा सुखी रहेगा तो सुकलाल है ना आपने पड़ भी लिया है उदंत मारतंड कब प्रकास थुगा था दोस्तों तो जल्दी से बताएं मै कई बार इसी वीडियो में बता चुका हूँ कि जो दंत मारतंड था हिंदी का परथम साप्ताहिक समाचार पत्र था या फिर हिंदी का परथम समाचार पत्र था ठीके और इसका प्रकासन कब हुगा था 1826 में है ना 1826 में कलकत्ता से हुगा था और अंगला है दोस्तों तरा मोहन जी जो थे, वो सुधाकर के संपादक थे, ठीके, यानि कि आपका उत्तर क्या हो जाएगा, C नंबर, अब दोस्तों आपको बताना है कि जो है प्रजा हित्यसी पत्र का प्रकासित हुआ, ये चार बिकल्प है, चार में से आपको बताना है, और आपका जो बिल्कु स सही आंसर हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, प्रजा हित्यसी राजा लक्षमन से हैं का था दोस्तों, और मैंने आपको बताया था, कि जो राजा लक्षमन थे, है ना, राजा लक्षमन थे, वो प्रजा का हित्त करते थे, चाए बचपन से लेकर पचपन तक, सारी प्रजा काहित करते थे कौन राजा लक्षमार से हैं और प्रजाहित ऐसी इनके द्वारा संपालित किया गया और दोस्तों बचपन तक यानि की अठारा सो पचपन उधन्त मारतन अठारा सो चब्वीस हैना समाचार सुदावर्शन अठारा सो चोंगन और बंगदूत पत्री का जो थी राजारा मॉहर्राइ की अठारा सो उन्ती स में यह प्रिकास्यत हुई थी इतने सारे समाचार पत्र थे दोस्तों जिनके सन भी आपको याद हुए होंगे है ना और बहुत सारी चीजें भी आपको याद हुई है याद हुई है कि नहीं हुई है सबी लोग बताएंगे और आपको एक question दिया जाता है दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर मैंने वो ही question रहा मिट्टी की बारात मिट्टी की वारात जो है यह रचना किसकी है यह आपका चेलेंज प्रसन है और इस रचना को साहित अकादमी पुरुसकार भी मिला है यह रचना किसकी है कमेंट में आपको लिखना है आपको ओफसन दिये जाती हैं दोस्तो स्यो मंगल से सुमन ठीक है एक ओफसन है आपका स्यो मंगल से सुमन ठीक है द जोथा option है दोस्तों आपका जैसेंकर पर साथ ठीक है ये चार option आपके पास है चार में से आपको कमेंट में लिखना है चेलेंज प्रसन है आपको जरूर बताना है हैना मिट्टी की बरात के लिए कब साहे तकादी पुरुसकार मिला ये चीज भी आपको खोजनी है ये रचना किसकी है ये भी कमेंट में लिखना है और इसके बारे में कितना आप जानते हो वो भी लिखना है और ये जो चार आपको option दिये है इनके बारे में आप क्या जानते हो वो भी आपको कमेंट में लिखना है ठीक है तो जितना जादा आप लिख पाते हो उतना जादा आपको य पर देखना है और टेलीघ्राम गुरूफ से आपको जुड़ना है तो टेलीघ्राम में दोस्तों आपको क्या करना है कि टेलीघ्राम एप डाउनलूड करना है सर्च कर लेदा है IAS स्टेडी ट्रेक और जोईन हो जाना है और जो भी साती वाट्सअफ गुरुफ से नहीं जुड़े हैं उनके लिए नंबर है 909898609291 ए वाट्सफ गुरुफ से आप जुड़ सकते हो ठीक है सबी लोग वीडियो को लाइक जरू करेंगे दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही जै हिन